Hello dear scholars, class eleventh, NEET scholars और ग्रेजुएट्स के स्टूडेंट्स, आज मैं जिस टॉपिक को डिस्कस करूंगा बहुत इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स है। इतना इम्पॉर्टेंट टॉपिक है कि अगर वो ऑर्गन नहीं हो तब शायद लाइफ का मज़ा भी नहीं है। तो कौन सा टॉपिक है सोचिए, आप गेस कीजिए। आज मैं डिस्कस करता हूँ eyes, E Y E, eyes, आँख। सेंसरी ऑर्गन है। आई फोटो रिसेप्टर है, आई फोटो रिसेप्टर है, आई सेंसरी ऑर्गन में आता है। हम अपनी आंखों से ऑब्जेक्ट नहीं देखते, हम अपनी आंखों से ऑब्जेक्ट नहीं देखते, हम क्या देखते हैं? कलर देखते हैं। हमें आंखों से कलर दिखाई देता है और जिसमें कलर नहीं होता वो हमें आंखों से दिखाई नहीं देता। एयर का कलर नहीं है ना, तो हमें एयर दिखाई भी नहीं देती। लेकिन जब हम एयर में कोई चीज़ स्प्रे कर देते हैं और उसमें कलर हो तो हमें दिखाई देना शुरू हो जाता है। तो हम अपनी आंखों से कलर देखते हैं। तो जैसे हम कोई ऑब्जेक्ट देख रहे हैं ना, तो ऑब्जेक्ट नहीं देख रहे, ऑब्जेक्ट का कलर देख रहे हैं, ऑब्जेक्ट का कलर देख रहे हैं। और हमें कलर कौन सा दिखाई देता है? हमें वो कलर दिखाई देता है जो ऑब्जेक्ट की सरफेस से रिफ्लेक्ट होता है, है ना, जो ऑब्जेक्ट की सरफेस से रिफ्लेक्ट होता है। जैसे हम अगर रेड कलर देख रहे हैं तो ऑब्जेक्ट से रेड कलर वापस हो रहा है तो हमें रेड दिखाई देगा। अगर ग्रीन वापस होगा तो ग्रीन दिखाई देगा। जैसे हमें प्लांट ग्रीन दिखाई देते हैं, क्यों प्लांट ग्रीन दिखाई देते हैं? क्योंकि लीव्स, पत्तियां ग्रीन कलर को वापस कर रही हैं, तो हमें लीफ ग्रीन दिखाई दे रही है। इसीलिए ग्रीन कलर में फोटोसिंथेसिस नहीं होती है। डियर स्टूडेंट्स, आज मेरा टॉपिक फोटोरिसेप्टर आई है। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है नीट स्कॉलर्स के लिए भी। ह्यूमन, देखिए ह्यूमन में वन पेयर आइज है और हमारी आंखें फेस के सामने होती हैं। हम दोनों आंखों से, है ना, एक चीज़ देखते हैं। हम दोनों आंखों से एक चीज़ देखते हैं, मतलब हमारा vision bi binocular vision है। हम दोनों आंखों से एक चीज़ देखते हैं, है ना।
डियर स्टूडेंट्स, प्राइमेट्स में हम लोग आते हैं और प्राइमेट्स में दोनों आंखें सामने की तरफ होती हैं। हमारा फेस कैसा है? ऑर्थोग्नेथस फेस है। ऑर्थोग्नेथस में दोनों आईज सामने की तरफ होती हैं। आई स्कल की आई ऑर्बिट में होती है। आई आंखें स्कल की आई ऑर्बिट में होती हैं। आई ऑर्बिट में है ना, आईज रेक्टस मसल्स के द्वारा जुड़ी होती हैं। तो स्टूडेंट्स आइए मैं आपको समझाता हूँ आँख से हम कैसे देखते हैं, आँख का स्ट्रक्चर क्या है। डियर स्टूडेंट्स देखिए, ये एक मैं आईज बना रहा हूँ, ये आईज की आईलिड्स हैं, ये आईलिड्स हो गई, ठीक है। और ये आई कॉर्नर है, इसमें रेड कलर की ये एक वेस्टिजियल मेम्ब्रेन है जिसका नाम है निकटेटिंग मेम्ब्रेन। नोट कर लें, निकटेटिंग मेम्ब्रेन। तो ये निकटेटिंग मेम्ब्रेन है और उसके बाद पूरी ये eye ball हमें वाइट कलर की दिखाई देती है, ये वाइट कलर की eye ball है हमारी, ठीक है। और इसके बीच में हमें ब्लैक कलर का ये दिखाई देता है जिसे हम बोलते हैं, ये देखिए ये ब्लैक कलर का। और इस ब्लैक कलर में अगर हम देखें तो यहाँ सेंटर में एक ब्लैक होल दिखाई देता है ना, यहाँ पे सेंटर में एक ब्लैक होल दिखाई देता है। देखिए हमें आँख कुछ इस तरह दिखाई देती है। इस पर मैं आई लैशेज बनाता हूँ अभी। हम्म डियर स्टूडेंट्स, कुछ हमें आई इस तरह दिखाई देती है। ये आई लैशेज हैं। आई लैशेज के बेस पर जीज ग्लैंड होती है, Z E I S, Zeis gland होती है। और जब जीज ग्लैंड में इन्फेक्शन हो जाता है ना, तो जब जीज ग्लैंड में इन्फेक्शन होता है ना, तो ये आंख में छोटे छोटे दाने से निकल आते हैं, जिसे कुछ लोग अंजन आरी बोलते हैं, अंजन आरी, है ना। तो यहाँ पे इन्फेक्शन होने पर ये स्वेल कर जाती है। तो आई लैशेज हैं, आई लैशेज के बेस पे जीज ग्लैंड है, ये आईलिड्स हैं, ये eye ball की है ना स्क्लेरॉइड स्क्लेरॉइड लेयर है, और बीच में सेंटर में प्यूपिल है। इस प्यूपिल से है ना लाइट रेज आंख में प्रवेश करती है। और ये वेस्टिजियल ऑर्गन है निकटेटिंग मेम्ब्रेन।
देखिए स्कल में, ये मैं स्कल बना रहा हूँ, ये स्कल है, एक रफ डायग्राम स्कल का ये ऐसे स्कल है ये। तो इस आई ऑर्बिट के अंदर ये eye ball है, ये eye ball देखिए, मैंने थोड़ा कलर कर दिया जिससे आपको दिखाई दे जाए। ये eye ball है, आई ऑर्बिट के अंदर ये eye ball है। eye ball का जो सामने वाला भाग जो ओपन है ये वन अपॉइंट फिफ्थ पार्ट है, और eye ball आई ऑर्बिट से ये मसल्स के द्वारा कनेक्ट होती है इस तरह से। इन मसल्स को हम रेक्टस मसल्स कहते हैं। देखिए रफ डायग्राम है स्कल का, ये स्कल है, ये आई ऑर्बिट है, आई ऑर्बिट। इस आई ऑर्बिट के अंदर ये आईज हैं और आईज इन रेक्टस मसल्स द्वारा इससे जुड़ी हुई हैं। सिक्स रेक्टस मसल्स होती हैं, छः रेक्टस मसल्स होती हैं, ठीक है। और ये सामने का भाग है, अगर हम यहाँ देखें तो ये क्या होती है, आई लैशेज है, ये आई लिड्स है और इस पर ये आई लैशेज हैं, ठीक है। मैं आपको इसको थोड़ा सा बड़ा करके दिखाता हूँ। डियर स्टूडेंट्स ध्यान दें, ये हो गई eye ball, ठीक है। Eye ball आई स्कल के अंदर देखिए ये आई ऑर्बिट है, ये मैंने आई ऑर्बिट बनाई, इसके ऊपर ये आईलिड्स हैं, मैं समझाने के लिए बना रहा हूँ आपको। ये आईलैशेस और यहाँ पे ये मसल्स जुड़ी हुई हैं जिन्हें हम रेक्टस मसल्स कहते हैं, है ना, ये रेक्टस मसल्स हैं। तो ये हो गया आई ऑर्बिट, और मसल्स को कहते हैं हम रेक्टस मसल्स, और ये हो गई eye ball, ठीक है, आईलिड, और ये आई लैशेज हैं। इसके बेस में यहाँ पे जीज ग्लैंड है, यहाँ पर लैक्राइमल ग्लैंड होती है। आई अपर आईलिड्स के अंदर की तरफ लैक्राइमल ग्लैंड होती है, और ये eye ball का सामने का हिस्सा है जिसे हम कॉर्निया बोलते हैं।
आप नोट करें, eye ball आई ऑर्बिट से सिक्स रेक्टस मसल्स के द्वारा जुड़ी होती हैं। रेक्टस मसल्स के नाम लिखें आप, सुपीरियर रेक्टस मसल्स, हाँ नोट करें, superior rectus muscles, inferior rectus muscles, external rectus muscles, internal rectus muscles, superior oblique rectus muscles, superior oblique rectus muscles, inferior oblique rectus muscles, inferior oblique rectus muscles. Rectus muscles के कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन से eye ball का मूवमेंट होता है। आप मेरी तरफ देखें, जैसे मैं आँख चला रहा हूँ ऐसे करके, ये जो मेरा आई बॉल का जो मूवमेंट हुआ ये ये रेक्टस मसल्स से हुआ। अब मैं स्टडी करता हूँ, आपको स्टडी कराता हूँ आई बॉल के स्ट्रक्चर की। आप मेरे साथ साथ पहले डायग्राम ड्रॉ कर लें, फिर उसको एक्सप्लेन कर लेंगे, है ना। तो पहले आई आई बॉल का मैं डायग्राम बनाता हूँ, आप मेरे साथ साथ डायग्राम बना लीजिए, फिर उसके बाद हम उसको एक्सप्लेन करते हैं। ओके, Dear students, diagram बना लिया आपने? बहुत अच्छा किया आपने मेरे साथ डायग्राम बनाया। अब हम इसको समझते हैं, मैं शुरू से समझाता हूँ, ठीक है। आज हम पढ़ रहे हैं photo receptor eye. Eye photo receptor है, सेंसरी ऑर्गन है, है ना। आईज फोटोसेंसिटिव होते हैं, तो आईज सेंसरी ऑर्गन है। देखिए ह्यूमन आईज में, ये ह्यूमन आईज है, ये इसकी लोअर आईलिड्स, ये इसकी अपर आईलिड्स हैं, आईलिड्स पर आई लेशेज हैं और ये कॉर्नर में निकटेटिंग मेम्ब्रेन है जो कि वेस्टिजियल होती है। ये आई बॉल दिखाई दे रही है हमें वाइट कलर की। आई बॉल का जो वाइट पोर्शन होता है ना, वो स्क्लेरॉइड लेयर है। फिर बीच में हमें आई प्यूपिल नज़र आ रहा है, ठीक है। ये आई प्यूपिल है। आई प्यूपिल का साइज लाइट की इंटेंसिटी पे डिपेंड करता है। अगर लाइट की इंटेंसिटी कम होती है तो प्यूपिल का साइज़ बड़ा हो जाता है और लाइट इंटेंसिटी ज़्यादा होती है तो प्यूपिल का साइज़ रिड्यूस हो जाता है। आईज आई स्कल की आई ऑर्बिट में होती है, स्कल की आई ऑर्बिट में होती है। मैंने बताया था आपको कि इसका एक बटा पाँचवा भाग जो होता है वो ओपन होता है। आई बॉल स्कल से रेक्टस मसल्स के द्वारा जुड़ी होती हैं। देखिए ये आई बॉल है, ये स्कल का पोर्शन है वाइट वाला, और ये रेक्टस मसल्स हैं, है ना। कितनी रेक्टस मसल्स हैं? छः। External rectus muscles, internal rectus muscles, superior rectus muscles, inferior rectus muscles, superior oblique rectus muscles, inferior oblique rectus muscles. ये देखिए आई बॉल का सामने का पोर्शन है एक बटा पाँच भाग जो कि ओपन है। ये ओपन पार्ट आईलिड्स के द्वारा प्रोटेक्टेड होता है। अपर आईलिड्स, ये लोअर आईलिड्स हैं। आईलिड्स पर आईलेशेज हैं, आईलेशेज के बेस पर जीज ग्लैंड होती हैं। आइए अब हम स्ट्रक्चर स्टडी करते हैं आईज की। यस स्टूडेंट्स, अब हम आई का स्ट्रक्चर देखते हैं। ये human eye का वर्टिकल सेक्शन है, है ना। तो आईज में, आई बॉल में तीन लेयर होती है। आई बॉल में तीन लेयर होती हैं। सबसे आउटर मोस्ट लेयर है स्क्लेरॉइड, मिडिल लेयर कोराइड और फिर रेटिना। तो आई बॉल में तीन लेयर हुई, पहली है स्क्लेरॉइड, दूसरी कोराइड, तीसरी retina. Eye ball eye orbit में, है ना, स्कल की आई ऑर्बिट में सिक्स रेक्टस मसल से जुड़ी होती है। तो देखिए ये रेक्टस मसल दिखाई मैंने तुम्हें, ये है रेक्टस मसल्स।
तो eye ball में तीन लेयर हो गई। सबसे बाहरी लेयर कौन सी है? स्क्लेरॉइड लेयर। स्क्लेरॉइड लेयर ये नॉन वेस्कुलर लेयर है, नॉन वेस्कुलर लेयर है। स्क्लेरॉइड लेयर का वो पार्ट जो कि सामने की तरफ होता है या आईलिड से कवर्ड होता है वो कॉन्वेक्स हो जाता है, कॉन्वेक्स और साथ ही साथ ट्रांसपेरेंट हो जाता है, जिसे हम कहते हैं कॉर्निया। देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक ये कॉर्निया है। कॉर्निया ट्रांसपेरेंट होता है, इससे लाइट इसके अंदर इंटर कर सकती है। कॉर्निया की आउटर सरफेस पर थिनेस्ट, बॉडी की सबसे थिन स्किन कंजक्टिवा होती है। ये कंजक्टिवा स्किन ट्रांसपेरेंट है, तो कंजक्टिवा स्किन होती है। Cornea protected by thinnest skin conjunctiva. Conjunctiva के कंजक्टिवा को प्रोटेक्ट करती हैं आईलिड्स। ये अपर आईलिड्स हैं, ये लोअर आईलिड्स। आईलिड्स में मीबोमियन ग्लैंड्स होती हैं, आईलिड्स के किनारों पर मीबोमियन ग्लैंड्स, जिसे लुब्रिके जिसका सिक्रीशन लुब्रिकेटिव होता है और वो eye ball को या कॉर्निया को स्मूथ बनाए रखता है। अपर आईलिड में लैक्राइमल ग्लैंड होती है, जिसे हम टीयर ग्लैंड भी कहते हैं। लैक्राइमल ग्लैंड से टीयर्स निकलते हैं, आंसू निकलते हैं। अपर आईलिड हो गई। अपर लाइट की इनर सरफेस कौन सी ग्लैंड है? लैक्राइमल ग्लैंड है, है ना, जिसमें से जिसके सिक्रीशन को टीयर्स कहते हैं। तो eye ball की आउटर मोस्ट लेयर का नाम क्या हो गया? स्क्लेरॉइड लेयर, नॉन वेस्कुलर है। इसका सामने का हिस्सा कॉन्वेक्स हो जाता है, जो ट्रांसपेरेंट हो जाता है, जिसे हम कॉर्निया कहते हैं, और कॉर्निया को कंजक्टिवा प्रोटेक्ट करती है, कंजक्टिवा भी ट्रांसपेरेंट होती है। मिडिल लेयर कोराइड लेयर है। इस कोराइड लेयर में जिस कलर के पिगमेंट होते हैं, है ना, आई का वही कलर दिखाई देता है। जैसे आई हमें ब्लैक कलर की दिखाई दे रही है तो इसके अंदर ब्लैक कलर के पिगमेंट हैं। कोराइड लेयर में वेस्कुलर सप्लाई भी होती है, कोराइड लेयर में वेस्कुलर सप्लाई भी होती है, और कोराइड लेयर स्क्लेरॉइड लेयर के साथ साथ रन करती है, लेकिन जहाँ से कॉर्निया शुरू होता है वहाँ से ये कोराइड लेयर इससे अलग हो जाती है और सिलेरी बॉडी का फॉर्मेशन करती है। देखिए यहाँ से कॉर्निया शुरू हुआ तो यहाँ से ये कोराइड लेयर इससे अलग होकर सिलेरी बॉडी बनाती है, और सिलेरी बॉडी का अगला भाग फ्लैप लाइक होता है, जिसे हम आयरिस बोलते हैं। देखिए ये फ्लैप लाइक है सर्कुलर, इसको हम आयरिस बोलते हैं। इसके बीचों बीच में क्या होता है, एक छोटा सा पोर होता है जिसे हम प्यूपिल बोलते हैं। इस प्यूपिल के चारों तरफ स्फिंक्टर मसल्स हैं, जब लाइट कम होती है तो प्यूपिल डायलेट कर जाता है, जब लाइट ज़्यादा होती है तो प्यूपिल कॉन्ट्रैक्ट कर जाता है। ठीक है, प्यूपिल के ठीक पीछे लेंस है। लेंस क्रिस्टलाइन जीन प्रोटीन का बना होता है। लेंस क्रिस्टलाइन जीन प्रोटीन का बना होता है और लेंस सिलेरी बॉडी से सस्पेंसरी लिगामेंट के द्वारा जुड़ी होती है। इन मसल्स का नाम क्या है? Suspensory ligament, S U S P E N S O R Y, suspensory ligament. तो सस्पेंसरी लिगामेंट के द्वारा लेंस जुड़ा रहता है। लेंस की एकोमोडेशन पावर को भी सस्पेंसरी लिगामेंट निर्धारित करते हैं, डिटरमिन करते हैं, निर्धारित करते हैं। तीसरी तीसरी लेयर होती है रेटिना। तो आई बॉल की इनर मोस्ट लेयर का नाम क्या है? रेटिना है। रेटिना ह्यूमन आइज में इन्वर्टेड होती है। ह्यूमन आइज में रेटिना इन्वर्टेड होती है। रेटिना रेटिना का निर्माण रॉड और कोन से होता है, जिसको मैं अलग डिस्कस करूंगा। रेटिना का एक वो पॉइंट जहां पे सबसे अच्छी इमेज बनती है उसे हम कहते हैं येलो स्पॉट। वो येलो स्पॉट कहलाता है। येलो स्पॉट को फोविया एरिया इन सेंट्रलिस भी बोलते हैं। Fovea, F O V E A, fovea area in centralis कहते हैं। यहाँ पर सबसे अच्छी इमेज बनती है। जो फोकस होता है इमेज का मेनली येलो स्पॉट पर होता है। रेटिना का वो पॉइंट जहाँ पे कोई इमेज नहीं बनती उसे ब्लाइंड स्पॉट बोलते हैं। ब्लाइंड स्पॉट पे रॉड और कोन नहीं पाई जाती, यहाँ पे कोई भी इमेज का फॉर्मेशन नहीं होता है और ब्लाइंड स्पॉट से ऑप्टिक नर्व बाहर निकलती है। तो ब्लाइंड स्पॉट कौन सा पॉइंट है? जहाँ पे कोई इमेज नहीं बनती, और येलो स्पॉट वो पॉइंट है जहाँ पे सबसे सबसे बेस्ट इमेज का फॉर्मेशन होता है। ओरोसिरेटा, रेटिना जहाँ पे ख़त्म हो जाती है वहाँ पे ओरोसिरेटा होता है। ये कोराइड और ये कोराइड और सिलरी बॉडी के जंक्शन पर ओरोसिरेटा मिलता है। रेटिना और लेंस के बीच का जो चैम्बर होता है, रेटिना और लेंस के बीच के चैम्बर को विट्रस चैम्बर कहते हैं और इसके अंदर विट्रस ह्यूमर भरा रहता है। ये देखिए ब्लड सप्लाई है, इसी ब्लड सप्लाई से विट्रस ह्यूमर इसमें रिलीज होता रहता है। विट्रस ह्यूमर में इलेक्ट्रोलाइट्स हैं और न्यूट्रिएंट्स हैं। रेटिना और लेंस के बीच के चैम्बर को क्या नाम दिया स्टूडेंट्स? हमने नाम दिया है विट्रस चैम्बर, और इस विट्रस चैम्बर में विट्रस ह्यूमर भरा रहता है। लेंस और कॉर्निया के बीच का जो चैम्बर होता है उसे कहते हैं एक्वस चैम्बर। इसमें एक्वस ह्यूमर भरा रहता है, एक्वस ह्यूमर भरा होता है और ये न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है। विट्रस चैम्बर से कैनाल ऑफ शल्म जुड़ी होती है। विट्रस चैम्बर से कैनाल ऑफ शल्म जुड़ी होती है। तो विट्रस चैम्बर का जो एक्स्ट्रा फ्लूइड होता है वो इसमें से बाहर निकलता रहता है। आई बॉल का स्ट्रक्चर आप अभी पढ़ रहे थे। लास्ट में स्टूडेंट एक बार मैं इसे बहुत फास्ट रिवाइज करा देता हूँ। देखिए ये आई बॉल है। Eye ball photo receptor organ है। आई बॉल स्कल की आई ऑर्बिट में होता है। स्कल की आई ऑर्बिट में आई बॉल छः सिक्स रेक्टस मसल से जुड़ी रहती हैं। आई बॉल की आउटर मोस्ट लेयर का नाम है स्क्लेरॉइड लेयर, मिडिल लेयर का नाम है कोराइड लेयर और इनर लेयर का नाम है retina. Scleroid, S C L E R I D, scleroid layer है ना, नॉन वेस्कुलर लेयर है, वाइट कलर की होती है और नॉन ट्रांसपेरेंट है। लेकिन जहाँ से ओपन एरिया शुरू होता है वहाँ पर ये कॉन्वेक्स होकर ट्रांसपेरेंट कॉर्निया का फॉर्मेशन करती है। तो देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक ये ट्रांसपेरेंट है स्क्लेरॉइड लेयर और ये कॉर्निया बना रही है। कॉर्निया से लाइट इंटर करती है। कॉर्निया के बाहर कंजक्टिवा की थिन कंजक्टिवा की लेयर है। कंजक्टिवा थिनेस्ट स्किन है। कंजक्टिवा को प्रोटेक्ट करती हैं आईलिड्स, मतलब कंजक्टिवा और कॉर्निया को जो सुरक्षा देती हैं वो आईलिड्स हैं। लोअर आईलिड्स इमूवेबल होती है, इमूवेबल होती है, अचल होती है, इसका मूवमेंट नहीं होता। अपर आईलिड्स मूव करती है, ये ऐसे नीचे आती है फिर वापस जाती है, जिसे हम कहते हैं ना blinking of eyes. Upper eyelids में लैक्राइमल ग्लैंड है जिसे हम टीयर ग्लैंड भी बोलते हैं और इसके सिक्रीशन को टीयर्स कहते हैं, आंसू कहते हैं। आईलिड्स की मार्जिन पर मीबोमियन ग्लैंड्स होती हैं जिनका सिक्रीशन लुब्रिकेटिव होता है, है ना, स्लाइमी होता है, और वो सिक्रीशन कंजक्टिवा और कॉर्निया को स्मूथ बनाए रखता है। सेकेंड लेयर है choroid layer. Choroid choroid layer means middle layer. Choroid layer vascular है, इसमें जिस तरह के पिगमेंट होते हैं आई का वही कलर होता है। कोराइड लेयर स्क्लेरॉइड लेयर के ठीक नीचे रन करती है, लेकिन जहाँ से कॉर्निया शुरू होती है वहाँ से कोराइड लेयर इससे अलग होकर सिलेरी बॉडी बनाती है और सिलेरी बॉडी का अगला भाग फ्लैप लाइक स्ट्रक्चर आइरिस बनाता है। आइरिस के सेंटर में प्यूपिल होता है। प्यूपिल का साइज लाइट इंटेंसिटी पर डिपेंड करता है। अगर लाइट इंटेंसिटी कम होती है तो ये प्यूपिल फैल जाता है, लाइट इंटेंसिटी ज़्यादा होती है तो प्यूपिल कॉन्ट्रैक्ट कर जाता है। सिलरी बॉडी और लेंस के बीच में सस्पेंसरी लिगामेंट होते हैं। सस्पेंसरी लिगामेंट लेंस के फोकस को डिटरमिन करते हैं, मतलब लेंस की एकोमोडेशन पावर को सस्पेंसरी लिगामेंट डिटरमिन करते हैं, निर्धारित करते हैं। Lens crystalline crystalline gene protein का बना होता है।
इनर मोस्ट लेयर का नाम है रेटिना। रेटिना का वो स्पॉट जहाँ पे सबसे बेस्ट इमेज बनती है या सबसे बेस्ट फोकस होता है उसे हम कहते हैं येलो स्पॉट। तो जो हम देखते हैं मेनली वो येलो स्पॉट पे बनता है। येलो स्पॉट का दूसरा नाम है fovea area in centralis. Retina का वो पॉइंट जहाँ पे कोई इमेज नहीं बनती है स्टूडेंट्स उसे ब्लाइंड स्पॉट कहते हैं। यहाँ पे रॉड और कोन्स नहीं होती हैं। रेटिना इन्वर्टेड होती है। रेटिना का निर्माण रॉड और कोन से होता है। इसका डिटेल नेक्स्ट डायग्राम में स्टडी करेंगे। सिलरी बॉडी और कोराइड लेयर के जंक्शन पर ओरोसिरेटा होता है। ओरोसिरेटा रेटिना के टर्मिनेशन को रिप्रेजेंट करता है। यहाँ पे रेटिना खत्म हो गई, ओरोसिरेटा शुरू हो गया। लेंस और रेटिना के बीच के चैम्बर को विट्रस चैम्बर कहते हैं। इसमें विट्रस ह्यूमर भरा रहता है। विट्रस ह्यूमर में न्यूट्रिएंट होता है और इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं। विट्रस ह्यूमर की जो ज़्यादा मात्रा अगर हो जाती है तो कैनाल और शल्म से बाहर ये निकलता रहता है। लेंस और कॉर्निया के बीच में एक्वस चैम्बर होता है जिसमें एक्वस ह्यूमर भरा रहता है। एक्वस ह्यूमर भी न्यूट्री एक्वस ह्यूमर भी न्यूट्रिएंट प्रोवाइड करता है और इसमें इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं। ये स्टूडेंट्स ब्लाइंड स्पॉट है, यहाँ पे कोई इमेज का फॉर्मेशन नहीं होता, यहाँ से ऑप्टिक नर्व बाहर निकलती है। मैं आपको रेटिना के बारे में बताता हूँ। इसमें इन्वर्टेड रेटिना होती है। इन्वर्टेड रेटिना ह्यूमन की आईज में इन्वर्टेड रेटिना है। रेटिना का ये वाला पार्ट कोराइड की तरफ है और ये वाला हिस्सा विट्रस चैम्बर की तरफ है। पिगमेंट लेयर के बाद रॉड एंड कोन्स होती हैं। ये रॉड है और ये कोन्स हैं। कोन्स रेड, ब्लू और ग्रीन तीन तरह की होती हैं। ये रॉड्स हैं। रॉड है ना, रॉड से हम रात में देखते हैं, नाइट में देखते हैं, कोन से दिन में देखते हैं। कोन्स कलर के लिए होता है, कलर विजन के लिए कोन है। रॉड डे और नाइट को आइडेंटिफाई करती हैं। ये तीन जो कलर के तीन कोन्स हैं, रेड, ब्लू और ग्रीन, इन तीन कोन्स के कॉम्बिनेशन से हम दो सौ छप्पन कलर देखते हैं, दो सौ छप्पन कलर देखते हैं। रॉड एंड कोन के बाद बाइपोलर न्यूरॉन लेयर है, उसके बाद गैंग्लियोनिक लेयर है। यहाँ से है ना नर्व बाहर निकल जाती है ऑप्टिक नर्व के रूप में और ब्रेन में चली जाती है। तो रेटिना कैसी है? इन्वर्टेड रेटिना है। जो एनिमल कार्निवोरस होते हैं। ये वो एनिमल जो रात में देख लेते हैं, उन एनिमल्स की में रेटिना और कोराइड लेयर के बीच में टेपिटम लेयर होती है जो कि ग्वाइनिन की बनी होती है, वो रात में ग्लो करती है और लाइट को बाहर की तरफ ज़्यादा फेंकती है, जिससे उन्हें रात में दिखाई देता है। डियर स्टूडेंट्स, मैं एक चीज़ और बता दूं आपको, ये जो रॉड सेल्स हैं तो रॉड्स में विजुअल पिगमेंट रोडॉप्सिन होता है, है ना। रोडॉप्सिन में ऑप्सिन प्रोटीन है और रेटिनिन पिगमेंट है। कोन्स में आयोडॉप्सिन होता है। कोन में क्या होता है? आयोडॉप्सिन होता है। रॉड में क्या होता है? रोडॉप्सिन होता है, है ना। विटामिन ए इसके लिए एसेंशियल होता है। तो रॉड में कौन सा पिगमेंट है? रॉड में है रोडॉप्सिन और कोन्स में है आयोडॉप्सिन। Thank you students, यहाँ पे ये टॉपिक कंप्लीट होता है। डियर स्टूडेंट्स, हमेशा की तरह आप मेरे चैनल को लाइक भी कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। Thank you students. आप मेरी वीडियो को टॉपिक वाइज सेलेक्ट करने के लिए टॉपिक से पहले zaidi sir लगा के सेलेक्ट करें तो आपको यूट्यूब पे ईजिली मिल जाएंगी। Thank you, wish all the best.